अब आज पूना आप लोगों को पार्थ जो केसन के इस मंज पर स्वागत है अब पार्थ तो सब लोगों को यह सुचना देखें को कल कलास आप यॉफ थी हमने कलास नहीं लिया था अब तिकत काड़ों से आज क्लास आपकी दो घंटे के चलेगी जिसमें फ़र्ष्ट वन आउर्स की क्लास टॉपिक आपका लिखिया लिखा हुआ है महाशागरी मिच्छे ओसियन डिकोजिक और दूसरे वन आउर्स की क्लास में हम लोग कोशन पेप अपर चर्वचा करेंगी कि मिलान जी फोन करिएगा पता चलेगा ठीक है हाँ फोन कर लेजिएगा संस्था में पता चल जाएगा चलिए बोड़ पर आते हैं हम लोग आज का टॉपिक आपके सिलेबस के दिरिष्टिकोर से टिष्टी पिष्टी नेट जारफ के दिरिष्टिकोर से बहुत ही इंपोर्टेंट है यांसे सवाल पूछे जाते हैं इसके पहले हमने ओसियन रिलीव पर चर्चा किया था देने के आप तक चीजे पहुंचे खिक उसी तरीके से आज के क्लासरी में कोशिश करेंगे कि बहुत ही आसान तरीके से आपको चीजे जाएं लेकिए महाशागरी निच्छेप एक अपने आप में कठिन टॉपिक मना जाता है समझ में नहीं आता है जब आप स्विंदर शीम को पढ़ेंगे तो नर्न महाशागरी निच्छेप को समझाने के लिए साथ से आठ पेज खतम किये हैं खर्च किये हैं लेकिन मेरी कोशिश रहागी कि दो पेज में मैं आपको इस मेटर को दूँ और यहां से एक भी परस में बाहर ना जाए आपको करनी है फीस के संबंद में और सारी चीजें पार्शन के फोन पर जाकर के संपर्ख करिए वहां पर आपको सारी इंक्वारी आराम से दी जाएगी ठीख है और फीस जमा करने के बाद 24 गंटे के अंदर आपको टैक कर दिया जाएगा जोड़ दिया जाएगा उसके लिए परसान नहीं होना है ठीक फेथ करने की ज़ुरत है ठीक जो आज की जमाने में बहुत कम बचा है तक फिर भी कुछ लोग हैं जिनके साथ आप फेथ कर सकते है ठीक है पता चल जाता है लोगों से पता करने पर इन पर किसी पर विश्वास किया जाए ना किया जाए ठीक है आई हमना टॉपिक शुरू करते हैं देखिए ओसिया महासागरी निक्षे ओसिया डिपोजिट जो है इनको इनका जो वरगी करण है यह मुखिता तीन भागों म किया जाते है पहला जो है इसे कहते हैं भूमिगत निक्षे दूसरा जो भाग है इसे कहते हैं जैविक निक्षे और इसका जो तीसरा वरगी करण है इसे कहते हैं जोला मुखिम इच्छे जोला मुखिम इसे कहते हैं जोला मुखिम इच्छे कि कल कलास नहीं हुआ था आज कलाफ ले रहा हूं आज दो घंठे कलाफ शलेगा आपका देखिए शुरूत के अधार पर जो भी निक्षे का मतलब यह हुआ कि इनको इंग्लिस में टेरिजीनश डिपोजिट कहा जाता है इनको बायोटिक डिपोजिट कहा जाता है और इसको बालकेनिक डिपोजिट कहा जाता है तो वरगी करण से आपको यह पता चल गया होगा कि श्रोत की अधार पर महासागरी निक्षेट को मुख्यत तेन भागों में बटा गया गी जिसमें भूमिगत मतलब ऐसे निक्षेट जिनकी प्राप्टी भूमी से होती हो लेकिन महासागर में पाए जाते है बहुती सीधा सा सवाल यानी चीजों को बिलकुल उनके हेडिंग से ही पकड़ा करें। भूमिगत लिक्षेप का मतलब ये हुआ कि जो भूमी से उत्पन होकर करके आयों हैं। और महासागर में पाए जा रही हैं। तो भूमी से उत्पन होकर क्या आये, आने का मतलब ये हुआ कि कही न कहीं, पहले टॉपिक्स रेलेट करिएगा, कि महादीपी मर्गन तट पाय जाएगे, फीगर मैं बना रहा हूं पहले दिन का, जो हमने बनाया था आपको. मादीपी मरंतट महादीपी ढाल महादीपी उप्थान गंभीर महासागरी मैदान कटक गरत फिर कटक यह यह उने फिगर बनाया था आज मैं आपको भूमीगत निक्षेप जो पढ़ा रहा हूं उसमें यह कह रहा हूं कि ये जो भूमिगत निक्षेप है, ये भूमी से उत्पन हुए हो, किन्तु महासागर में पाए जा रहे हैं, तो भूमी के निकट पाए, यानि महादीप के निकट पाए, तो यहाँ पर जो निक्षेप मिलेंगे, यहाँ पर जो आवसाद मिलेंगे, उसे क्या कहेंगे, भूमि होते हैं उसे क्या शारते हैं वो मादिपी मंगंकरण पर जो आवसाद जम्रक्न होते हैं उसे घंजरिपोUh कहां जाता है आप महादीपी मंगंतर पर जो आवसाद हैं वह नदियां भी लेकर आएंगे पौन भी लेकर के आएंगे और धुर्वी छेतरों में गलेसियर हिमनग भी लेकर के आएंगे कि तो यह सारे के सारे जो अपरदन के कारक हैं इरोजनल फैक्टर्स हैं वे सब के सब अपने द्वारा जो बहा करके महादीपी मगन तट पर आउसादों को जमा करते हैं उसे भुनगत निक्षेप कहा जाता है साथी साथ महासागर ये तरंगे भी महासागर के दोरा लाए गए जवार भाटाओं के दोरा भी जो आवसाद महासागर के मर्न तट पर निक्षेपित कर दिये जाते हैं वे भी भूमगत निक्षेपित के अंतर गताएंगे तो दोनों का युगदान हो गया महादीप से आने वाले अपरदन के कारकों के दोरा जिस नदियां हैं पवन हैं गलेसियर्स हैं वे भी जो आउसाद बहा करके लाएंगे वो भी महादीपी मगन तट पर जमा किया जाएगा और महासागरी तरंगें ज्वार आदी के द्वारा भी या जलधराओं के द्वारा भी जो भी आउसाद बहा करके महादीपी मगन तक पर कांटिनेंटल सेल्फ पर ला करके छोड़ दिया जाएगा वे सारे के सारे डिपोजिट्स या आउसाद या निक्षेप महा भूमिगत निक्षेप के अंतरगत रखे जाते हैं या सामिल के जाते हैं अब इसमें सवाल यह उठता है कि धुमिगत निक्षेप जो होगा महादीपी मगनतर पर जो निक्षेप होगा वह आजयविक भी हो सकता है और जयविक भी हो सकता है यहीं प्राब को विचार करना आजयविक डिपोजिक भी हो सकते हैं और जयविक डिपोजिक भी हो सकते हैं यहां पर आज जैविक निच्छेप पलस जैविक निच्छेप दोनों हो सकते हैं बायोटिक और नन बायोटिक दोनों परकार के निच्छेप इहां पर हो सकते हैं बिलकुल सभाविक से चीज है कि नदियों के द्वारा पौनों के द्वारा हिमनत के द्वारा बहुत सारे चक्तान को भी मिर्दा को बहा करके लाया जाएगा और बहुत सारे बनस्पतियों के आउस्वस को भी बहा करके लाया जाएगा जो चटान और मिर्दा जैसे आउसाद आएंगे, वे जैविक निक्षेप हो जाएंगे, और बनस्पतियों के सड़े गले हुए अन्फ जो रहेंगे, जीवधारियों के सड़े गले हुए अन्फ जो रहेंगे, ठीक है, ओ, क्या हो जाएंगे, जैविक निक्षेप हो वो भी महादीपी मरम्तर पर आकर के जमा हो सकते हैं, बैट सकते हैं, निक्षेपित हो सकते हैं, और जैविक निक्षेप जान नहीं है, जिसमें लीजिंग की क्वाल्टी नहीं है, वे भी यहां पर आकर के क्या हो जाएंगे, एकत्रित होंगे जमा हो, तुम भूमिगत निक् तो भूंगत निक्षेप में तट से आगें तरह जब आप जाएंगे यह मंगन तट है अब इस मंगन तट पर यहां भूंगत निक्षेप में हमने आपको बताया यहां पर पहली कलास हमने बताया था कि अस्तरी यह करण की पर सेस्ता पाई जाती है पहले कलास में बता चुकि है इसके पहले यानि कल के बाद जो इसके पहले वाली कलास था ओशियन नितल उच्छावश में है कि यहां पर आस्तरी करण की पर सेस्ता पाई जाती है हमने कहा था कि यहां पर ग्रेडिंग की पर सेस्ता पाई जाती है यहां पर जो आवसाद मिलते हैं उसमें ग्रेडिंग की विशेष्टा पाई जाती है हमने वहाँ पर कहा था ग्रेडिंग महासागर के नीतल के उच्चावज को पढ़ाती है समय मैंने आप से कहा था कि महादीपी मेंटेट पर मिलने वाले आवसादों में अस्तरी करड की विशेष्टा पाई जाती है आज मैं इसको समझा रहा है उस अस्तरी करड की विशेष्टा के साथ होता क्या है ठीक है भुमिगत निक्षेट या अस्तरी करड की विशेष्टा जब यहां पर मिलता है मतलब क्या हुआ कि सबसे बड़ा जो चट्टान का टुकड़ा है सबसे पहले छूटेगा या बैठेगा या निच्छे पित हो उसके बाद इससे छोटा उससे बाद इससे छोटा फिर छोटा फिर छोटा और छोटा और फिर इस तरीके से कड़ों का ब्यास क्या होता जाएगा कम होता जाएग और अंतिमें जाकर के केवल पंक बचेगा कीचण बचेगा जो यहां पर पाए जाता है इसी को कहते हैं ग्रेडिंग या अस्तरी करड़की पिसिफ्ता है अब होता क्या है ऐसा इसलिए होता है कि नदियों का बेग जैसे ही नदिया सागर में गिरती हैं वहां पर उनका बेग ज्यादा होता है और जैसे जैसे सागर की तरफ बढ़ते हैं अपरदन के कारकों का बेग क्या हो जाता है कम होते जाता है और इस तरीके से बड़े चटान अंदर तक नहीं जा पाते पहले ही छोटे चले जाते हैं और क्रम सह छोटे छोटे चुकड़े या चटान अंदर की और बहा करके ले जाए जाते हैं यहां तक सब लोगों को समझ में आ गया होगा कि ग्रेडिंग की विश्वत्ता कैसे पाई जाती है कि ठीक है कि लेफ्ट शाइड में दिखाई नहीं दे रहा अच्छा ठीक है ठीक है कि ठीक है देखिए जो लेफ्ट शाइड में दिखाई नहीं दे रहा है ठीक है तो कि अधिक करवाती है तो ग्रेडिंग की विश्वत्त तक त्यांत समझ में आ गया है कि अब है अब यह बता रहे हैं करिश्मा चौधरी जी अभी मैं बता रहा हूं कहां क्या होता है अब यहां दखिए अब यहीं से सवाल बनते हैं जो हमने सवाल पूछा आपसे कि ग्रेडिंग की जो भी सेष्वता पाई जाती है यहीं से आयोग के द्वारा सवाल पूछा जाता है कि grading के अधार पर अस्तरी करण के अधार पर जो भी क्रम है चक्तानों का या कड़ों का वो आपको याद करना है अब ये क्रम में आपको लिख रहा हूँ सारे लोगों को अभी याद करके सुनाना है मेरा मानना है कि बाद में ऐसा कोई कंसेप्ट नहीं होता है जो आपको बताया है चलिए अब जो भुमिगत लिख शेप में अस्तरी करण के विख सेफता पाई जाती है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ ठीक बोड़ देखिए अगर आपको जो करम याद रखना है वो है बी, सी, पी, जी, जी बी, सी, पी, जी, जी बोल्डर कोबल पेबल ठीक है बोल्डर, कोबल, पेबल और फिर उसके बाद है ग्रेनियूल और ग्रेबल इसी ग्रेबल को बजरी कहा जाता है ये करम से आपको ये आपको पूरा त्यार करना है अभी तो हमने सौर्ट फर्म में बी, सी, पी, जी, जी लिख दिया है तो बी, सी, पी एक पार्टी जैसा लग रहा है बी, सी, पी याद करनी जीए ठीक और यहाँ पर जी और जी सारा लोगों को यहाँ तक किलियर है, तो सबसे बड़ा चक्तान का टुकड़ा कौन सा निक्षेपित होगा सबसे बड़ा चक्तान का टुकड़ा कौन सा और सबसे पहले कौन निक्षेपित होगा बोल्डर, कि उसके बाद कोबल, कि उसके बाद पेबल ठीक है आप समझेए इसमें दिवा ही नहीं लगाना है कल मैं आते ही आप से पूछूँगा कि खारमुला आमने कौन फ़र दिया था बी सी पी जी जी ठीक है अब उसके बाद जब आएंगे तो आपको मिलेगा सैंड सीट सैंड सिल्ट चीका पंग सैंड सिल्ट चीका और पंक यह आपके क्रम है सैंड सिल्ट चीका पंग ठीक है चीका कोई कले कहते हैं तो फिर से सारी चीज़ है उपर की कखीन है इसलिए हमने दे दिया तो चा मतलब तीन दो भागों में बाट करके इसको याद करना है शैंड मतलब बालू और बालू से थोड़ा सा बड़ा होता है बजरी बजरी ऐसे समझे कि मिसरी का दाना अगर आप लोग ने देखा हो तो मिसरी के दाने के बराबर उसका आ आप इसां आहा जाती है जिसमें मोटी वालू महीन बालू मध्यान बालू ठीक है उसला बालू के कड़े। तो उसमें जो है, बोल्ड अक्रम से BC, लिया नखीएगा, BCP, BCP, क्यात करना है, BCPGG, सैंड, सिल्ड, ची का पंक, तो उपर के पाले अलग याद करिए, और सैंड, सिल्ड, ची का पंक नीचे, तो हमारे साथ सारे लोग बोलिए, आँख बंद करिए, मोबाइल पर ही, ठीक है, अब उपर से बोलिए, क्यों फार्मूला, BCPGG, बोले एक खिरी से बोलिए, BCPGG, और फिर नीचे जलते हैं, सैंड, सिल्ड, ची का पंक, ये करम आप से पूशा जाता है, ये कौन सा निक्षेप है, भूविगत निक्षेप है, महादी फी मंतर पर पाए जाएंगे, ठीक है, और यहीं पर मर्रे ने पंक को तीन भागों में विभाजित किया था, लाल पंक, लीला पंक, और हरा पंक. लाल पंक, लीला पंक, और हरा पंक. ठीक है, ये किसका युहाजन है, मर्रे का युहाजन है, ठीक है, इतना आपको भूविगत निक्षेप में जानना है, ठीक, आप कभी पूश देगा कि लाल पंक में कौन सा पाए जाता है, तो इसमें लोहे के अक्साइड, किसी भी चीज का रंग लाल, मिट्टी का रंग ल होना, उसमें लोहे का अक्साइड पाया जाएगा, ठीक है, उसी तरीके से, अगर किसी कीचर का रंग लाल है, उसमें क्या हो जाएगा, लोहे का अक्साइड पाया जाएगा, तो लोहे के अक्साइड भी यहाँ पर मिलते हैं, इसलिए लाल पंक, इसका रंग क्या हो जाता ह लाल हो जाता है ठीक आप समझेए जो most important चीज है वो यह है कि यहां से आपके जो सवाल कोशे जाते हैं यह करम तो B C P G G सेंड, सिल्ट, ची का पंक आपको याद रखेंगा अब मैं जैविक निक्षेप को अलक से आपको बताऊंगा जोला मुखी निक्षेप जारा समाद दी तो निसकर्श क्या हुआ अब ध्यान से रखी कि बहुत ही इंपोर्टेंट सी बताने जा रहा हूं कंसंट्रेट हो जाए हमने यह बताये कि भुमिक निक्षेप में जैविक निक्षेप भी मिल रहे हैं और आज जैविक निक्षेप भी मिल रहे हैं जबकि हम लोगोंने जैविक निक्षेप का एक अलग से कालम बना रखा है अलग से वरगी तरड़ कर रखा है मतलब यह हुआ कि जैविक निक्षेप भुमिक निक्षेप भी हो सकते हैं या इसे समझे कि भुमिक निक्षेप जैविक निक्षेप भी हो सकते हैं किलियर हुआ, आपसे पूछा जाएगा कि क्या भूमिगत निक्षेप, जैविक निक्षेप हो सकते हैं, तब कहेगा बिल्कुल हो सकते हैं, कठन देगा, कहेगा कि भूमिगत निक्षेप, जैविक निक्षेप होते हैं, और कार देगा कि केरिजिनस डिपोजिट या तो कहाने का मतलब क्या हुआ? जीवों के निक्षेप अगर महादीपी मगनतट पर पाए जा रहे हैं, तो भुमिगत निक्षेप जेविक निक्षेप हुए कि नहीं हुए? तो आप कहेंगे बिल्कल हुए. इसलिए जयविक निक्षेप को गहराई के अधार पर हम लोग further divide करते हैं ति रिपीड कर रहा हूं इसको पकड़े रहीएगा, इस line को पकड़के बैठीएगा अगर 10 मिनट बात मैं बताऊंगा इसलिए जयविक निक्षेप को गहराई के अधार पर हम लोग आगे divide करते चले जाते हैं क्योंकि बहुत सारी मचलिया या जिवारी ऐसे हैं जो महासागर में 200 फैदम की गहराई तक ही क्या करते हैं, सफर करते हैं, यात्रा करते हैं कूछ ऐसे हैं, जो 2000 फैदम की गहराई तक जाते हैं के वोड़ है हैं, 240 फैदम गहराई तक जाते हैं तो महादीपी मरण तक पर 200 मीटर तक, यानि महादीपी मरण तक पर यदि उस मचली के आउसेश या बचा हुआ भाग जमा होता है, तो है तो जैविक निक्षेप न, है तो जैविक निक्षेप न, लेकिन मिल कहां रहा है, भूमिगत पर, क्लिए हो गया, तो क्या मतलब जैविक निक्षेप हो सकते है, अब यहां पर आते हैं हम लोग, जॉलामुकी निक्षेप पर, ज्ञाल एसन निक्षेप का मतलब, बल्कैनिक देफोजिल का मतलब, आपको पता है कि जोलामुकी के, जो मैंगमा है, पिर्थिवी के अंदर गर्म गलित पदार्थ को मैगमा कहता है ठीक है जब यही मैगमा सतह पर प्रकट होता है उसे लावा कहा जाता है अब इस लावा में आक्सीजन, सिलिकान, एलमूनियम, लोहा जैसे बहुत सारे तत्यों पाए जाते हैं ठीक है अब जब यह लोहा आईरन इस आक्सीजन से या जल के आक्सीजन से जल के ओटू से किरिया करता है तो फेरिक आक्साइड लोहे का आक्साइड का निर्माड होता है या इसे समझेए लोहे के आक्साइड का निर्माड होता है और इसी को बिज्ञान की भासा में जंग लगना कहा जाता है चुकी जंग लगा हुआ चीज देखने में लाल दिखाई देता है इसलिए महासागरों में जो भी जोला मुखी के निच्छे पाए जाते हैं उसे लाल मृत्ति का कहा जाता है इसलिए जो भी जोला मृत्ति का कहा जाता है क्यम्कि उसमें लोहा का अक्साइड मिला होता है आइरन का अक्साइड मिला होता है समझ में आ गया सब लोगों को ठीक है परवेंज रिपीट कर देते हैं चलिए जो लोग नहीं समझें फिर पर हीट करना देखिए हमने क्या गए है कि जो जोला मुखी के लावा में जो जोला मुखी उदगार होता है महासागरों के पेदी पर महासागर के नीतल पर बहुत सारे जोला मुखीयां पाई जाती है तो उन जोलामखियों के नीतल से जब जोलामखी फटते हैं जोलामखी का उदगार होता है तब उस लावा में आकसीजन, सिलिकान, एलमूनियम, लोहा जैसे तत्तो पाए जाते हैं जब यह लोहा आकसीजन से जल में उपस्थित आकसीजन से ओटू से अभिक्रिया करता है तो फेरिक आकसाइड या लोहे के आकसाइड का निर्माड करता है और यही लोहा का अक्साइड को जंग लगना जैसे लोहे और बाहर लोहे को छोड़ देते हैं, सर्या को छोड़ देते हैं, छड़ को छोड़ देते हैं, तो दो महीना, तीन महीना बाद उसमें जंग लग जाता है, और जंग जो लगता है, मुर्चा जाता है, तो उसका रंग कैसा होता है लाल दिखाई देता है ठीक वैसे ही पानी में जो कीचड होता है वह कीचड लाल दिखाई देने लगता है और इसी लाल कीचड को मिर्तिका लाल मिर्तिका कहा जाता है लाल मिर्तिका कहा जाता है ठीक है कोई समस्या आठिया जी काफी लेट जुड़े हैं चलिए कोई बात नहीं कोई दिक्कत समझ में आ गया सब लोगों को लाल मृतिका क्या है चलिए अच्छी बात है अब बोड़ पर आईए अब आप से तो जो अलम की अब जो कंकुलूजन है वो समझिएगा कंकुलूजन यह है कि कल्कुलूजन यह है कि महासागर के अंदर महासागर के अंदर जो जौला मुखी निक्षेप पाए जाते हैं उसे क्या कहा जाता है लाल मृतिका कहा जाता है अब आप से सवाल पूछेगा कि किस महासागर में लाल मृतिका की सरवाधिक मातरा पाई जाती है सवाल आपके सामने है कि किस महासागर में लाल मृतिका की सरवाधिक मातरा पाई जाती है आप अब अगे अट्लांटिक अबदूल कलाम जी परशांत महासागर करिश्मा चोधरी परशांत महासागर की 10 स और प्रसांत महासागर प्रसांद प्रेस्टी कोशियन के लाल मृतिका की मातर है सब से जादा है या 75% भाग पर विश्क्रित है प्रशांत महासागर के कुल छेत्रफल के 75% भाग पर लाल मृतिका पाई जाती है प्रशांत महासागर के 75% छेत्रफल या भाग पर लाल मृतिका पाई जाती है जहां से सवाल पूछा जाता है बिल्कुल नहीं राजी लाल सागर नहीं है जो बता रहे हैं उसको ध्यान लखिए पैस्वी कोसियन है इसको ध्यान लखिएगा अब देखिए इसका बहुत ही सीधा सा खंड़ा है बाइब इसमें सबसे बड़ा चेतरफल चेतरफलियत दिस्तार के दृष्टिकोड से महा सागर में फटते हैं सफयाध जॉला मुखी किस महा सागर में उद्गार इस होते हैं सबह्ता किस महाенная करता है तो आप कहेंगे परसांत महासागर तो जहां पर जादा जॉला मकियुदगार होगा वहीपर तो लाल निर्टिकर का जियादा निर्माड होगा परसांत महासागर में जादा जॉला मकियुदगार होता है एक Ilannya Fire यानि अगनी सरिंकला जी से आप कहते हैлись बलय जी स कातरीं फाराफ वैस्टिकोशियन काईते हैं, तो प्रसांत महासागर में तो एक अगनि स्रिंखला का निर्मार होता है, ठीक है, उसके वज़र से पूरे प्रसांत महासागर के तली पर बहुत जादा लावा निकलता है, जिससे वहाँ पर लाल मृतिका का निर्मारत होता है, ठीक है, तो सब्से आदा लाल मृतिका कहां मिलती है, प्रसांत महासागर, अब जो हम से सवाल पूशा जाएगा, कि ये मिलता कहां पर है, तो बिलकुल, ये महासागर के नीतल पर पाए जाते हैं, बहुत ज्यादा गहरा में पाए जाते हैं, कहां पाए जाते हैं, महासागर के नीतल पर, अब जड़ा समझीए, कि क्या जहां पर बलकैनिक डिकोजिट मिलते हैं, क्या जहां पर जोलावुखी निक्षेप मिलते हैं, क्या वहाँ पर बायोटिक डिकोजिट नहीं हो सकते, सीधा से सवाल मेरा तू सुनिएगा मैं आप से सवाल कुछ रहा है कि जहां पर बलकैनिक दिपोजिट मिलते हैं क्या वहां बायोटिक डिपोजिट हो सकते हैं या नहीं हो सकते हैं मैं केमेंट देख रहा हूं, सवाल फिर सरी पीड कर रहा हूं, जहां पर बल्कैनिक डिपोजिट मिलते हैं, क्या वहां पर बायोटिक डिपोजिट, जैविक निक्षेप मिलेंगे या नहीं मिलेंगे ग्रियंद्र जे लिख रहे हैं नहीं मिलेंगे, अब्दुलुकलाम लिख रहे हैं कि हो सकते हैं, रतिराज, नीतल पर हाँ, विश्नु, सैनी हाँ, नीरजपाल नहीं, रवीचंद्र नहीं, रंजना अग्रहरी हो सकते हैं, हो सकते हैं, मिलेंगे, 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 नहीं कौन लिखा, नेपाल सिंग नहीं चलिये विल्कुल विल्कुल शिलका परदानी थीक आए बोट पर आए जितने लोग लिखें कि नहीं मिलेंगे उनके उनसे मेरा एक सवाल है रिपीट कर शैर। जितने लोगों ने लिखा है कि वहाँ पर बायोटिक डिपोजिक नहीं मिलेंगे उनसे मेरा एक सवाल है कि क्या महासागर के मीतल पर जीवधारी नहीं पाये जाती अगर वो पाये जाते हैं तो मर करके उपर आ जाएंगे कि नीचे ही रहेंगे मंदों बताइए महासागर के मीतल पर जीवधारी मिलेंगे न हाँ बहुत बड़े-बड़े केकड़े पाये जाते हैं बहुत बड़े-बड़े केचुवे पाये जाते हैं केचुवा ठीक है उस सब महासागर के मीतल पाये जाते है ठीक है तो मरेंगे तो वहीं रहेंगे न ठ तो जब वो मर जाएंगे, तो वहाँ पर बायोटिक डिपोजिट होगा कि नहीं होगा, बिल्कुल होगा, तो महासागर के नीतल पर दिमाग लगाना हो, तो बहुत दिमाग मैं भी लगा सकता हूँ, टीचर के साथ दिमाग नहीं लगा जाते हैं, इस चीज़ को ध्यान लखि यह कि वह क्या चीज बताए, कि वह अधिक से अधिक आपका कल्यार हो, और सवाल वहाँ से पूछा जाए, तो टीचर जो है, अपनी तारीफ नहीं करना चाहता, वो यह आपका दिमाग अकरशित करना चाहता, किताबे में तो सब कुछ दिया हुआ है, आप वहाँ ही पढ़ सवाल पूछ लेता है, तो हम लोगों काम वही है, कि आपको कई तरह से उस पर विचार करवाया जाए, और वहाँ से सवाल वने तो आपको समझाया जाए, तो समझना है कि कोशिश करिए, मैं यह कह रहा हूँ कि महासागर के नीतल पर अगर जोला मुखी उद्गार हो रहा ह कि जहां पर जोला मुखी निक्षेप हो रहा है, वहाँ पर जैविक निक्षेप हो सकता है, मतलब क्या हुआ कि जैविक निक्षेप दोनों जगाओं पर मिल सकते हैं, महादीपी मघंतर भी मिल सकते हैं, और गंभीर महासागरी मैदान में भी मिल सकते हैं, अब तर समझना गया होगा कि अच्छे ब्योट्ट डिक्ड बिपॉजिट डोनों ही यहां पर उपस्थित होसकते हैं पहला के रेची नेशिडियों जहां जीपॉजिट जहां पर मिल रहा है तुरों प्रों पर वह को सकते हैं उम्यद करते हैं सारे लोगों पर चीज़गें चलिए, अब हम लोग आते हैं, आप लोगों ध्यान दिया है कि मैं बीच वाले को छोड़ते जा रहा है, इसको हम लोगों को अलग से पढ़ना है, अब चलिए हम आपको बायोटिक डिपोजिट को अलग से पढ़ा करके बताते हैं जेविक निक्षेप को गहराई के अधार पर बाटा गया है इनका जो अरगी करण किया गया है, वह गहराई के अधार पर किया गया है अब इनको दो भागों में बाटते हैं, एक है निरेटिक और दूसरा है पेलोजिक निरेटिक और पेलोजिक दो वर्गी करणा है, निरेटिक दिपोजिक और पेलोजिक डिपोजिक निरेटिक डिपोजिक और पेलोजिक डिपोजिक ठीक है अब समझेएगा गाहराई का धार प्रवरी करण है नरेटिक डिपोजिट का मतलब यह हो गया कि यह कम गहराई पर मिलेगी कम गहराई पर मिलेगी और प्रेलोजिक डिपोजिट का मतलब हो गया कि यह थोड़ा अधिक गहराई पर पाये जाते हैं ठीक है थोड़ा अधिक गहराई पर पाये जाते हैं अब अगर यह कम गहराई पर हैं तो सीधा से कंसेप्ट हो गया कि निरेटिक डिपोजिट भूमिगत भी हो सकते हैं यानि महादीपी मर्मतड़ पर मिल सकते हैं भूमिगत हो कि शक्ते को एंट कम गाराई पर है अभी पहले ही बताया हूं ना जैविक निक्षेप भूमिकत हो सकते हैं वही लाइन यहां पर भी लिग कर सकते हूं तो कम गहराई पर अर्थात महादीपी या मगन तट पर मिलने वाले जैविक निक्षेप को क्या कहते हैं निरेटिक डिकोजिट कहते हैं फिर से रिपीड कर रहा हूं कम गहराई पर अर्थात छिशले जलिये भागों में अर्थात महाथीपी मगनतत पर मिलने वाले जविक निछ्हेप को क्या कहते हैं निर्यैटिक डिकोजिट करिक रोम ठरछता हूं कि अब यहाँ पर विलोजिप डिकोजिट का मतलब हो गया कि यह अधिक घहराई पर मिलेंगे अब एक्जामपल के लिए समझें यहां पर बाल्टी बना दे रहा हूं वहीं से आपको समझने आए यह हमने बाल्टी ले रखा अब बाल्टी के अगपर महासागर माम लेजिए आप लोग अब यहां पर जो मिलेगा यह ने टिक हो जाएगा फीक है निरेटिक के बाद जो पलोजिक है वह क्या हो जाएगा यहां पर हो जाएगा इसकी गहारायक ब्लाद ज्यादा हो जाएगे अब एक वरग करण हम लोग और करते हैं कि पिलोजिक डिकोजिट में जैविक पेलोजिक लिपोजिट अब नहीं कैसे बाटें यहां से जैविक ले लिया, बायोटिक ले लिया हमने और यहां से ले लिया पेलोजिट दोनों को मिला करके हमने एक वर्गी करड़ किया यहां से लिया इसको यहां से इसको लिया और यहां से एक हमने वर्गी करड़ किया जैविक पेलोजिक निच्छेव अब इस जैविक पेलोजिक निच्छेव को दो भागों में हम बाटते हैं एक है कैलकेरियस अब दूसरा है सिलिसियस बहुत ही आसान है वर्गी करड़ समझ में आ रहा है कलाफ 6 बज़ से सुरू हो जाता है वर्गी करड़ समझ में आ रहा है हमने जैविक निच्छेव से जैविक चुरा लिया और पेलोजिक निच्छेव से पेलोजिक चुरा लिया और नामकरड़ कर दिया जैविक पेलोजिक निच्छेव ठीक है समाज में आ रहा वर गी करण चलिए अच्छी बात है अब यहां पर कैलकेरियस का मतलब हो गया चूना प्रधान उज्व चूना प्रधान उज्व और सिलिसियस का मतलब हो गया सिलिका प्रधान उज्व चूना प्रधान उज्व और सिलिका प्रधान उज्व चीजे समझ में आ रही है उज्व का मतलब होता है निक्षेपिया भी पोजी अगर मुझे सीधे इस टौपिक पर आना होता तो मैं केवल यही कैलकेरियस और सिलिसियस पढ़ा देता और टौपिक समाप्त कर देता और आपको समझ में आता कि सर ने बहुत बढ़ियां पढ़ हमेशा अवाबा निभाया अपने तरफ से निभाया त्पिक दूसरे लोग निभाय और निभाय उससे नहीं मतलब था ठीक है आप लोग भी निभाईएगा तीक है अब बोड देखिए गा आप से कहना ये था कि वरगी करण को समझे हम लोग किसको ले रहे हैं हम लोग किसको ले रहे हैं जैविक डिपोजिट को ले रहे हैं पेलोजिक को ले रहे हैं हम लोग नेरेटिक को नहीं ले रहे हैं पेलोजिक कहने के मतलब ये था हमने बाल्टी बनाये था यहां पर बाल् ये बायोटिक लिया, पेलोजिक लिया, तब नाम रखा जैविक पेलोजिक में छेट, यानि हमने इसको न ले करके, हम लोगों ने इसको लिये, जो अधिक गहराई मिल रहा है, अब फिर गहराई के दिरिश्टी कोड से, चूना परधान उजी, चूना परधान उजी, कुछ कम गहराई में मिलेंगे, और सिलिसियस जो उज़ होगा, वह कुछ अधिक गहराई में चला जाएगा, यानि आप देखें, ये खाना बचा है, इसमें यहां तक, यहां तो चूना परधान मिल जाएगा, और यहां जो है, सिल्का वाला मिलेगा, चूना उपर रह जाएगा, और सिल्का क्या हो जाएगा, नीचे चला जाएगा, तो चूना परधान उजी, दोनों की अगर तूलना करें, इन दोनों की तूलना करें, तो इन दोनों में कम गहराई पर ये होगा, इन दोनों में कम गहराई पर ये होगा, और इसमें ये अध थीक है अब यहां समझे जा अब जो कंसेप्ट यहां पर जानना है और यह जानना है कि क्यों ऐसा रखा गए तो चूना प्रधान उजमें यहां पर चूना की प्रधानता होती और सिलिसियस उजमें सिलिका की प्रधानता होती है सिलिका अधिक होता है मतलब क्या हो गया कि जो भी यहां जीव मिलेंगे कैलकेरियस में जो भी जीव मिलेंगे उसमें चूना उनके जीवन यापन के लिए चूना जाद जरोरी होगा चूना उनका भोजन होगा और सिलिसियस में जो जीव मिलेंगे तो इस तरिके से दोनों में अंतर यह है, कि इन जियों का आधार चूना है, और यहां पर मिलने वाले जियों का आधार क्या है? सिल्का है तो सिय अफसा भाविक सा बात है कि चूना अधिक गहराई में जाकर घुल जाएगा अधिक गहराई में घुल जाता है इसलिए इस पर आधारित जीव बहुत गहराई तक नहीं पाए जाएंगे चूना अधिक गहराई में मिलेगा है तो चूना जब अधिक गहराई में नहीं मिलेगा तो कैलकेरियफ जो जीव हैं जो चूना परधान उज हैं वह ज़्यादा गहराई में नहीं मिलेगे योगैं चुणा तक नहीं मिल रहा रहा है ऐधीक है दिर से समझिए कानियाrade क्या मतलब चुना जैसे-जैसे नीचे जाते हैं वह घूलते जाता है तो जब घूल जाएगा चूणा वहां तो क्या ही में तो क्या हो जाएंगे पाये जाएंगे और फिर वά वहाँ पर मरेंगे उनके टीकोजित्स वहाँ पर पाये जाएंगे उनके निशे जाएंगे फीक है तो यही चीज़ bake पर आगा आपको हूंगाना था तो कवल कीरी के तो वे चुना परधान उज्वीश में चुना गहराय मे जीव हैं वो काफी गहराई में पाए जाते हैं इसलिए सफ्यादा यहीं नीचे जाते हैं चलिए हम लोग आ जाते हैं अब फिर से अपने टॉपिक पर जो सवाल पूछा जाता है अब इनका जो वर्गी करण किया गया जो आपके लिए बहुत ही इंपोर्टेंट है खुब पूछा जाता है वह एक्दम गाठ बाद लिए याद करवा दे रहा हूं यहां पर टी जी डी आर परतिया फार्मूला याद कर लीए ती जी डी आर क्याद रखना है पी जी डी आर क्याद रखना है पी जी डी आर अब यहां समझी पी का मतलब हो गया पी का मतलब हो गया तेरा पोड़ा उझे तेरा पोड़ा उझे जी का मतलब हो गया गुलोब जरीना उझे पी का मतलब हो गया डाया टॉमिक पोड़ा उझे का मतलब हो गया और आर का मतलब हो गया इस अलन कि कि उज्ज रेडियो लेरियन उज्ज तो क्या रखना टी जी बी आर इसम स्ट्ट फार्मूला है आप हमेशा याद करके भूल जाते हैं कि इसके पहले वाले में क्या कहा वी सीपी वी सीपी याद करिए बी सीपी जीजी ठीक है और यहां मीशे आपको याद रखना है टी जी डी आर गहराई के दृष्टिकोर से बिल्कुल सजा हुआ घड़ता हुआ करम है जो मैंने आपको बताए इन दोनों में इन दोनों में यह कम गहराई पर मिलेगा यह अधिक गहराई पर मिलेगा और इसमें यह कम गहराई पर मिलेगा और यह अधिक गहराई पर मिलेगा ठीक है चुकि ये कैलकेरियस उज है चुना परधान उज है इसलिए इन दोनों में चुना की मात्रा अधिक होगी इसलिए तेरा पोड़ा और जरीना ये दोनों ही जीव सिलिशियस यानि डियाटॉमिक और एडिलेवरियन से अधिक उसाई पर पाया जाएंगे और ये दोनों अपिक्साक्रित ज्यादा गहराई में पाया जाएंगे ठीक है समझ में आ गया होगा आप समझी यहां पर अब यहां से जो सवाल पूशा जाता है वहां आप से क्या करत हाँ ता वहाँ मैं पूछता है कि यहां पर कौन-कौन से जीवधारी पाया जाते हैं यहां पर जो जीव पाया जाते हैं वह जीव आपसे पूछे जाते हैं मैं आप लिख दे रहा हूं जीव मुलस्का संग के जीव जितने है यहाँ पर मिलता है गलोब जरीना जो है गलोब जरीना खुज अपने आप में जीव है यह स्वैम यह जीव है डियाटामिक उज्जो है यह खुद अपने आप में जीव है और रेडियल एरियन में प्रोटो जोवा फोरा मीनी फेरा प्रोटो जोवा शंग अदूसरा है फोरा मीनी फेरा संके जीव और साथी साथ खुद रेडियल एरियन अपने आप में एक जीव है तो यहां पर आप समझें जो लोग भी हमसे पूछ रहें अब आपको करना क्या है देखिए मेरा काम था आपको इतम बिल्कुल सठीक और यहां इतना भी कोई दे नहीं पाता है कि कौनसा जीव कितना आएगा और यहां से एक्जाम में सवाल पूछा जाता है चुकि मारा साइंस बेग्राउंट रहा है और बहुत ही बेटर है चुकि हमने त्यारी कर रखाया पहले अच्छा कमिटिटर रहा चुका हूँ इसलिए निकाल करके जो भी परचित जीव होंगे आपके जीवन में जो भी परचित होंगे जिनका नाम अपने सुना होगा मुलाशकासंग के नीचे उन जीव में जीएगा नोशन में दिया हुआ बाटनी बाइयोजी वाले सेक्शन में जाएंगे वाम ही जाए उसी तरीके से गुलब जीवीना खुद अपने आप में जीव है तो यहां कुछ नहीं लिखना है डाया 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 में जाया करके प्रोटो जो आप में जो भी आपके परचित जीव है जो आप नाम सुने है ठीक है उन जीओं का नाम यहां लिखने जीएगा पॉर अब यह दखिए यह पॉरि मोनी फियरा नहीं है यही अंतर मुझे समझाना था आपको कई बार biology के जो लोग होते हैं वे समझते हैं कि यह पोरी मोनी फेरा है नहीं पोरी मोनी फेरा नहीं है यह है फोरा मीनी फेरा है यह थोड़ा सा समझने वाली बात है कि यह कौन फाजीव है फोरा मीनी फेरा है ठीक उसमें जाकर देखिएगा वहाँ पर जीव यहाँ पर मिल जाएंगे और यह स्वैम है विश्वास करिएगा प्रोटो जोवा से और मुलस्का संग से जियों का नाम आप से पूछा जा चुका है और साथ ही साथ नेट में इसलिए यह टॉपिक बहुत ही इंपोर्टेंट हो जाता है तो आपको लुषेंड से उन जियों का नाम जाकर कर लिख देना मैं भी लिखा सकता हूं आज जाओं खोज करके लिख दूं काम हो जाएगा लेकिन साथ केवल टीचर कही साहरे नहीं रहा जाता कम से कम घर जाकर के लुषेंड खोलेंगे इसी बहाने कुछ और भी जनकारे मिलेंगी ठीक है यह था आपका क्या था महासागर के अंदर जो निक्षेप पाए जाते हैं उससे समंदित एक बहुती बेहतर टॉपिक था कोशिस थी कि आपको सारी की सारी चीज़ें ठीक है लिख लो कोमल जय लिख रहे हैं कि आक्टोपस स्क्वाइट ट्राइपोड में होते हैं ठीक है यह सारी चीज़ें उज क्या है सर द और साथ होते हैं जो जमा होते हैं उसे डिपोजिट या उच कहा जाता है और कोई सवाल ट्रापिक समझ में आ गया सब लोगों को ट्रापिक समझ में आ गया हो तो फिर नेश्ट कलाश शुरू किया जाए त्यारो पोर्ड ओशन में मिलते हैं हां ओशन मतलब ओशियन लिख रहे हैं हां मिलेंगे मिल्कूर नेट पुर्ण पढ़ाओंगा त्यक क्या रिप्ट कर देना है जितने वरकी करणे भेस हुं होई है वहहीं पर हुए प्टा दे मिलॉजिक दिपोजिटुए पूस प्लेड बहागों बाठते हैं पर दो भागों बाढ़ते हैं, कलकेरियस और सिलीशियस और कलकेरियस को भागों बाढ़ते हैं, सिलीशियस को भागों बाढ़ते हैं. ये PGT, TGT, NET, JARF और Degree College पर रखता कि कोई भी एग्जाम हो पूरे भारत में, आप सब क्वालिफाई कर जेगा, सारा पढ़ा रहा हूं. मैं बटवारा नहीं करता हूं, मैं भूगोर पढ़ाता हूं, मुझे ये पता है, मैं सब पढ़ा दूगा, आपको क्या उसमें सुलेना, आप लेकर के किनारे हो जाईएगे. हाँ, जिस दिन इकजाम रहेगा, उस दिन कलास बंद कर दिया जाएगा. हाँ, बिल्कुल ले लेगी, सौट ले लेगी, ठीक है, चलिए ठीक है, हम लोग फिर पांस मिनट के ब्रेक के बाद फिर से मिलते हैं, सबा साथ बज़े तक हम लोग मिलेंगे, question paper discussion होगा, ठीक है, अब तक के लिए आप लोग इफ्रेस हो जाईए, तुरंक मिलते हैं लोग झाल, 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